हाय फ्रेंड्स, दोस्तों इस वीडियो पर मैं प्राकृतिक वातावरण में Raajhans किस तरह से रहते हैं वो दिखाने वाला हूँ। वीडियो पर गौर से देखिए, यहाँ पर एक Raajhans का झुंड है, फैमिली भी कह सकते हैं, जिसमें तीन बड़ा साइज का हंस है और आठ छोटे-छोटे बच्चे हैं। और ये देखिए पूरा का पूरा एक प्राकृतिक पर्यावरण पर उन इन Raajhans के जो जीवन शैली है वो डिपेंड है। तो मेरे कहने का मतलब यही है कि इस तरह Raajhans को पालने पर एक पैसा भी खाने के वजह से खर्चा नहीं होता। जी हाँ, क्योंकि अर्ली मॉर्निंग ये झुंड घर से निकल जाते हैं पूरा दिन के लिए। पूरा दिन इस तरह से, जिस तरह से प्राकृतिक वातावरण पर घूम फिर के वहाँ से ही खाना ढूंढ ढूंढ के खा लेती है और शाम ढलने से पहले घर वापस चले आते हैं। यानी इस Raajhans के झुंड का जो ओनर है उनको एक पैसा भी खाने के लिए खर्चा करना नहीं पड़ता, ना ही कुछ हेडेक लेना भी पड़ता है कि क्या खिलाओ, दवा चाहिए ये वो, क्योंकि इस तरह से ढूंढ के जब हंस खाना खाती है तो उसको जितना पोषक तत्व चाहिए वो भी आराम से मिल जाता है। तो ये बहुत ही वरदान की तरह है इस तरह का वातावरण। अगर आपके घर के आसपास भी इस तरह का वातावरण है तो उसका आप ज़रूर फ़ायदा उठाइए। यहाँ पर वीडियो पर देखिए कि जो आठ छोटे-छोटे चूजे हैं और आसानी से, बहुत ही आसानी से अपने खाना ढूंढते हुए खाते हुए आगे बढ़ रहा है। जी हाँ, धीरे-धीरे आगे बढ़ रहा है। खास करके ये आपके शाम के टाइम का है तो अपने घर की तरफ धीरे-धीरे आगे बढ़ रहा है। और एक बात यहाँ पर आपको कहना चाहता हूँ कि Raajhans का जो चूजे होता है तो इन चूजों को शिकारी पक्षियों से भी उतना भय नहीं होता, चाहे बाज हो, कौवे हो या नेवला हो, जो भी हो, बड़ा Raajhans आसानी से खदेड़ देता है। ये देखिए वीडियो पर कि किस तरह घास फूस ही ज़्यादातर खा रहा है। छोटा-छोटा टाइप का जो घास है जो अभी उग रहा है, जिसमें थोड़ा सा मिठास होता है, कितने चाव से खा रहा है। इस तरह खा खा के बस अपने घर की तरफ बढ़ रहा है। ज़रा घर से नज़ारे को तो देखिए कितना सुंदर दिखने को लग रहा है। और इसी तरह प्राकृतिक वातावरण पर इन Raajhans का जो जीवन है वो पूरी तरह निर्भर करता है। और वहाँ पर देखिए पानी का भी छोटा सा स्रोत है। जब इन Batak को पानी की ज़रूरत होता है, जब चूजे पानी पीना चाहता है तो वहाँ पर जाते हैं, पानी पीता है, फिर वापस खाना ढूंढते हुए आगे बढ़ जाता है। वैसे तो दोस्तों Raajhans का इतना ज़्यादा चूजा नहीं होता, क्योंकि इससे पहले भी मैंने दो चार जो भी वीडियो अपलोड किया था इसी चैनल पर, वहाँ पर एक में तो आपको सिर्फ तीन चूजा था, लेकिन यहाँ पर आठ चूजा है। ये काफ़ी अच्छी बात है। मतलब जितना भी शायद चूजा था, ज़्यादातर चूजा पूरा का पूरा बचा हुआ है, क्योंकि शिकारी पक्षी तो इसको मार नहीं सकते। ऊपर से इस तरह के माहौल में तो बीमार भी उतना नहीं होता जिस तरह से हम अगर कैश सिस्टम पे रियरिंग करते हैं वहाँ पर जितना बीमार होता है, प्राकृतिक वातावरण पर उतना नहीं होता, क्योंकि बहुत सारे मेडिसिनल प्लांट भी होते हैं जो इन हंस को मालूम होता है, जिस पर औषधि गुण होता है, तो वो खुद से ही वो अंदाज़ा लगा के खा लेती है, जिस वजह से इन हंस का जो एंटीबायोटिक सिस्टम है वो काफ़ी तगड़ा बन जाते हैं। अगर हम तुलना की जाए जो कैश सिस्टम है उन हंस के मुकाबले। तो अगर आपके घर के आसपास भी कुछ इस तरह का वातावरण है तो उसका फ़ायदा उठाइए। Thank you, धन्यवाद।